Adani enterprises IHC ने अदानी एंटरप्राइजेज में बढ़ाई हिस्सेदारी, जानिए डिटेल। अबू धाबी की कंपनी आईएचसी ने कहा कि उसने अडानी एंटरप्राइजेस में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाकर पाँच प्रतिशत से अधिक कर ली है। अदानी एंटरप्राइजेज के शेयरों में आज तीन अक्टूबर को एक दशमलव एक एक फीसदी की गिरावट देखी गई और यह शेयर दो हज़ार तीन सौ सत्तासी दशमलव एक शून्य रुपये के भाव पर बंद हुआ है। इंटरनेशनल होल्डिंग कंपनी आईएचसी ने अदानी एंटरप्राइजेज में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाकर पाँच फीसदी से अधिक कर ली है। इससे पहले आईएचसी ने अदानी ग्रुप की दो कंपनियों में अपनी हिस्सेदारी बेची थी। आईएचसी ने आज तीन अक्टूबर को यह जानकारी दी। अदानी एंटरप्राइजेज के शेयरों में आज तीन अक्टूबर को एक दशमलव एक एक फीसदी की गिरावट देखी गई और यह शेयर दो हज़ार तीन सौ सत्तासी दशमलव एक शून्य रुपये के भाव पर बंद हुआ है। आईएचसी का बयान अबू धाबी स्टॉक एक्सचेंज को एक फाइलिंग में आईएचसी ने कहा, अदानी एंटरप्राइजेज अपने अंतर्गत कई क्षेत्रों में कारोबार को बढ़ा रही है। ऐसे में यह रणनीतिक वृद्धि दुनिया के लीडिंग इनक्यूबेशन मॉडल में आईएचसी के मजबूत भरोसे को दिखाता है। अबू धाबी की कंपनी ने कहा कि उसने एईएल में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाकर पाँच फीसदी से अधिक कर ली है। उसका मानना है, अदानी एंटरप्राइजेज के तहत विकसित हो रहे airports, data centres, green hydrogen और अन्य क्षेत्रों में विकास की काफी संभावनाएं हैं। अदानी एंटरप्राइजेज भारत की मजबूत ग्रोथ जर्नी का बखूबी लाभ उठाने को तैयार है। इन दो कंपनियों में हिस्सेदारी बेचने का फैसला आईएचसी ने आगे कहा, आईएचसी स्टेक होल्डर्स के रिटर्न को अधिकतम करने के लक्ष्य के साथ भारत में निवेश अवसरों की तलाश जारी रखे हुए है। आईएचसी ने पिछले हफ्ते कहा था कि निवेश को संतुलित करने की रणनीति के तहत वह अदानी ग्रीन एनर्जी में एक दशमलव दो छह फीसदी और अदानी एनर्जी सॉल्यूशंस में एक दशमलव चार एक फीसदी हिस्सेदारी बेचेगी।